गुद बॉर्णिंग स्टूरेंट्स यह आपका चैप्टर दस भाग सीखें और इसमें हमने कल क्या था अभ्यास सोला भागफल संख्याओं का भागफल ग्यात कीजे और आज हम करेंगे पेज नंबर 33 है आपकी और इसमें अभ्यास 17 आज हम करेंगे नीचे दीगी संख्याओं को भाग दीआ तो देखिए कैसे देगे संख्याओं का संख्याओं का भागफल ग्याद करो तो देखिए इसमें कैसे करेंगे पांसो उनन्चास को भाग देना है नो से फिर पांसो आठटर को भाग देंगे हम दो से 594 को भाग देंगे हम दो से हैले हम इनको करते है देखिए कैसे करेंगे मैंने आपको पहले भी बत आयता और अब फिर से बता रही हूँ देखिए भाग देने का तरीका क्या है एक अंक की संख्या से भाग देना है तो सबसे पहले हम बाई संख्या का सबसे बाई अंक को चेक करते हैं तो बाई अंक क्या है यहाँ पर पांच अब पांच इससे छोटा है नौसे छोटा है दिख रहा है ऐसी कंडिशन में हम फिर दो अंकों का प्रयोग अगर इस से ये अंक बड़ा होता तो हम इसको भाग दे देते लेकिन ये छोटा है पाँच तो हम चववन का प्रयोग करेंगे अब देखिए नौ की टेबल में चोवन कहां आता है नौ छे चोवन तो हम यहां क्या लिखेंगे छ और यह चोवन घटाया तो क्या जाएगा यह अपर शूने अब हम नौ को नीची लेकि आएंगे अब नौ एकम नौ घटाया शूने हो गया अब भागपल इसका क्या आया 61 ऐसे ही नंबा दो है अब दो से देखो अब यह पर फिर आप पहला आंग चेक क्या है पांच तो पांच देखिए दो से बड़ा है तो हम पांच को भाग दे सकते हैं बड़ी संख्या को भाग दे सकते हैं अब दो की टेबल में देखिए पांच आता है क्या पांच नहीं आ लखेंगे 2-4, घटा या है आपकर 1 और यह साथ नीचसे आ गया, अभी क्या बन गया? 17, अब 17 देखे 2 की टेबल में आता है क्या? नहीं आता, नहीं आता न, तो 17 से पहले 2 की टेबल में कौनशा अंकारा है? गटाया तो यहाँ पे क्या आया एक अब आठ को हम नीचे लेके आए अब आठारा देखे दो की टेबल में आता है आता है दोनाम आठारा गटाया और यह शून्य हो गया चीक है ऐसे इसको देखिए 594 को हम दो से भाग देंगे पहला आंग यहाँ पे क्या है पाँच अब पाँच दो की टेबल में नहीं आता लेकिन बड़ा है तो अब दो की टेबल में पाँच से पहले कौन सांक आया दो दुनी चार गटाया तो क्या आया एक अब नौ को हम नीचे लेके आएंगे यह क्या हो गया 19 क्या हुआ 19 अब नोग दो के पहाड़े में 19 नहीं आता तो क्या आता है से पहले 18 तो हम यहां क्या लिखेंगे दो नाम 18 घटाया तो क्या आया एक यह चार को नीचे रेख्या यह क्या बन गया 14 दो की टेबिल में 14 का आता है 274 घटाया आगया शुनिया निभागफल इसका क् 227 तो यह इस तरह से आपको यह भाग देना है और संख्याओ का भागफल ज्यात करना है तो यह तो आपको समझ में आगे होंगे फिर देखे 625 को हम भाग देंगे 5 से देखें पहली संख्या यहां पर क्या है 6 और 6 पांच से बड़ी है तो हम क्या करेंगे 5 एकम 5 गटा है तो क्या बचेंगे हम पर 1 अब यह 2 को हम नीचे लेख क्या यह क्या बन क्या 12 12 देखें 5 की टेबल में आता है नहीं आता तो क्या आएगा 5 गटाया तो क्या बचा दो अब यह 5 नीचे लेख क्या आए हम 25 और यह हो गया 0 भाग फल क्या आए हम पर 125 इस तरह से आपको यह करना होगा आपके समझ में आ गया होगा ऐसी देखिए आप करते हैं 364 को भाग देते हैं हम 364 को भाग दे रहे हैं हम हिस्से देंगे साथ से आप देखिए पहला आंक क्या है तीन तीन साथ से छोटा है आप ऐसी कंडिशन में क्या करेंगे दो आंक का यूज करेंगे वो क्या है 36 अब साथ की टेबल में 36 नहीं आता चक्ति से पहले कौन सांग का संख्याति है साथ पंज पैटिस क्या आता है साथ पंज पैटिस घटाया तो क्या बचा एक और यह चार को नीचे लाए लिए क्या हो गया साथ दोनी चोधर तो इस तरह से यह हो गया शुटन के है कहने का मत्तव यह है इस तरह से आपको यह कोशन से मझ में आ आ गए होंगे आपको ये तो अपनी notebook में करना ही करना है अभी आप इतना ही करिए और आपके ये हो गई first line हुई है second line इसमें आप खुद करेंगे अब आप खुद भी कोशिश कीजिए भाग सीख रहे हैं ना अभी आपको ज़्यादा नहीं करना है ये तो आपको करना है और इसकी second line को आप अपनी notebook में अब आप खुद करेंगे फिर उसके बाद में मैं आपको और मैं कल और करवाँगी questions तो आपको homework क्या है ये repeat CW repeat CW in your notebook and do second line also ये second line जो है वो भी आप अपनी notebook में खुद करेंगे अब आप अब आपको खुद को भी कोशिश करनी है repeat CW in notebook ठीक है और इसकी second line को भी आप करेंगे अपनी notebook में ठीक है Thank you